नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में Panchayat chunav की घोषणा फरवरी में और मार्च तक होगा चुनाव। Jharkhand में Panchayat chunav की घोषणा अगले महीने कर दी जाएगी और चुनाव मार्च में करा लिए जाने की संभावना है। बता दें, ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने बताया कि चुनाव को लेकर होने वाली आवश्यक प्रक्रिया तय हो गई है। यह लक्ष्य रखा गया है कि मार्च तक चुनाव करा लिया जाएगा। इस दिशा में तेजी से कार्रवाई भी की जा रही है। मंत्री ने कहा कि पहले कोविड नाइन्टीन के कारण Panchayat chunav नहीं कराया जा सका, वहीं प्रक्रियाओं को पूरा करने में सरकार जुट गई है। जानकारी के अनुसार 15 फरवरी के बाद कभी भी चुनाव का घोषणा हो सकती है। इसके लिए सारी प्रक्रिया पूरी की जा रही है। अभी फिलहाल मतदाता सूची फाइनल नहीं हुई है। सूची की छंटनी कर निर्वाचन आयोग को दिया जाएगा, फिर आयोग से इसे जिले में भेजा जाएगा। बता दें, डीसी वार्ड वार इसकी छंटनी कराएंगे, फिर इसे प्रकाशित कराया जाएगा। Jharkhand में दो दिन और बारिश से राहत नहीं। Jharkhand वासियों को अभी और दो दिन बारिश से राहत नहीं मिलने वाली है। बता दें, 22 जनवरी की रात से राज्य के कई जिलों में बारिश शुरू हुई है, जो 23 जनवरी को भी देखा गया। वहीं मौसम विभाग ने 24 और 25 जनवरी को भी राज्य के कुछ इलाकों में बारिश की संभावना जताई है। इसके बाद आसमान साफ रहेगा, लेकिन ठंड बढ़ेगा। बता दें, मौसम विभाग ने 24 और 25 जनवरी को राज्य के कुछ इलाकों में बारिश की संभावना जताई है। 24 को राज्य के दक्षिणी भाग यानी पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम के अलावा सरायकेला, खरसावां तथा सिमडेगा के अलावा मध्य भाग Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी एवं रामगढ़ तथा उत्तरी पूर्वी भाग देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। केंद्र के खिलाफ 23 और 24 फरवरी को हड़ताल करेंगे श्रमिक संगठन। केंद्रीय श्रम संगठनों ने केंद्र सरकार की नीतियों को जन विरोधी बताते हुए संयुक्त रूप से मोर्चा खोल दिया है। बता दें, 23 और 24 फरवरी को हड़ताल की घोषणा भी की है। एटक के राष्ट्रीय अध्यक्ष साथी रमेंद्र कुमार की अध्यक्षता में शनिवार को राज्य की ट्रेड यूनियनों ने फिजिकल और वर्चुअल दोनों माध्यम से संयुक्त बैठक की। इसमें हड़ताल को सफल बनाने पर चर्चा की गई। बता दें, बैठक में C two, AITUC, AICTU, H M S, I U T U C, FEBI, F M R I A के अलावा इंश्योरेंस, निर्माण, इस्पात और कोयल उद्योग के नेतृत्वकारी प्रतिनिधियों ने भी हिस्सा लिया है। अलग कोल्हान राज्य के नाम पर बवाल, ग्रामीणों के हमला से दर्जनों जवान घायल। कोल्हान गवर्नमेंट स्टेट के नाम पर अवैध तरीके से पुलिस और शिक्षकों की बहाली मामले में पुलिस द्वारा चार लोगों को हिरासत में लेने और फिर उसे छुड़ाने को लेकर पुलिस और ग्रामीण आमने सामने हो गए। बता दें, सैकड़ों की संख्या में आए ग्रामीणों ने चाईबासा के मुफस्सिल थाना का घेराव किया। वहीं घंटों थाना घेराव के बाद उत्तेजित ग्रामीणों ने तीर धनुष के साथ पत्थरबाजी करने लगे।
इस दौरान पुलिस ने रोकने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन ग्रामीण नहीं माने। पुलिस को लाठीचार्ज और आँसू गैस छोड़ना पड़ा। इधर ग्रामीणों के पत्थर और तीर धनुष चलाने से मुफस्सिल थाना के कांस्टेबल बृजभूषण मिश्रा के पेट व कमर के बीच तीर लगी है। बता दें, उसे सदर अस्पताल में प्राथमिक उपचार करने के बाद गंभीरावस्था में टीएमएच रेफर कर दिया गया। वहीं दर्जनों जवान को चोट भी लगी है। शिक्षकों का गृह जिला स्थानांतरण शीघ्र, मंत्री की स्वीकृति। शिक्षकों को उनके गृह जिले में स्थानांतरण की कार्रवाई शीघ्र की जाएगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने शिक्षकों के स्थानांतरण से संबंधित नियमावली में संशोधन पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। इस पर शीघ्र ही कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। बता दें, शिक्षा मंत्री ने कहा कि शिक्षकों का गृह जिले में स्थानांतरण चरणबद्ध ढंग से किया जाएगा। इससे पहले दिव्यांग, महिला, पति पत्नी को गृह जिला स्थानांतरण का लाभ दिया जाएगा। बता दें, इसके बाद जिनकी सेवा अवधि पाँच साल पूरी हो गई है उन्हें अवसर मिलेगा। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने रविवार को इसकी जानकारी एकीकृत गृह जिला स्थानांतरण शिक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल को दी है। पूर्वी सिंहभूम में जापानी बुखार के मरीज मिले, टीएमएच में चल रहा इलाज। कोरोना वायरस संक्रमण के साथ अब पूर्वी सिंहभूम जिले में स्वाइन फ्लू और जापानी बुखार के मरीज भी मिल रहे हैं। बता दें, शनिवार को जापानी बुखार के एक मरीज की पुष्टि हुई है। इस मरीज का इलाज टाटा मैन हॉस्पिटल में चल रहा है। मरीज बंगाल के पुरुलिया का रहने वाला बताया गया है। टीएमएच में इलाज कराने पहुँचे मरीज में जापानी बुखार के लक्षण मिलने पर जिला सर्विलेंस विभाग को इसकी जानकारी दी गई है। बता दें, सर्विलेंस की टीम ने जांच का नमूना लेकर एमजीएम मेडिकल कॉलेज भेजा, जहां जापानी बुखार की पुष्टि हुई है। गुमला में एक सौ उनचालीस राशन डीलरों को शोकाज। झारखंड के गुमला के जिला आपूर्ति पदाधिकारी गुलाम समदानी ने एक सौ उनचालीस राशन डीलरों से स्पष्टीकरण मांगा है। बता दें, शोकाज का जवाब नहीं देने पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। डीएसओ ने कहा कि आहार पोर्टल पर प्रदर्शित मासिक खाद्यान्न वितरण की जांच करने पर जनवरी माह में एक सौ उनचालीस डीलरों द्वारा राशन का वितरण शुरू नहीं किया गया है। आपको बता दें कि इन्हें इसकी जानकारी पहले दी जा चुकी है, इसके बाद भी लापरवाही बरती गई है। जेपीएससी ने जारी किया 422 आयुष चिकित्सकों की नियुक्ति। झारखंड में पहली बार आयुष चिकित्सकों की अस्थायी नियुक्ति होगी। बता दें, झारखंड लोक सेवा आयोग ने स्वास्थ्य विभाग की अनुशंसा पर इन पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करते हुए विज्ञापन जारी कर दिया है। इसके तहत नियुक्ति के लिए 2 से 24 मार्च तक ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। बता दें, आयुष चिकित्सकों के जिन पदों पर नियुक्ति होगी उसमें आयुर्वेद के 207, होम्योपैथी के एक सौ सैंतीस तथा यूनानी के 78 चिकित्सकों के पद शामिल हैं। इन पदों पर नियुक्ति के लिए क्रमशः B A M S, B H M S तथा बी यू एम एस की डिग्री अनिवार्य है।
Jharkhand में पाँच करोड़ सूर्य नमस्कार किए गए। स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर आयोजित पचहत्तर करोड़ सूर्य नमस्कार अभियान में Jharkhand ने रिकॉर्ड स्थापित किया है। बता दें, Jharkhand में आठ दिनों के अभियान में लोगों ने पाँच करोड़ से अधिक सूर्य नमस्कार किए, जबकि साढ़े तीन करोड़ का लक्ष्य रखा गया था। बता दें, इस कार्यक्रम में साढ़े तैंतीस लाख लोगों की सहभागिता रही। वहीं विद्या भारती के स्कूलों में पढ़ने वाले मुस्लिम और ईसाई परिवार के बच्चे ने भी इस कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर भाग लिया है। Jharkhand में रविवार को बारह सौ उनहत्तर नए केस मिले हैं, जबकि चौंतीस सौ तेईस मरीज स्वस्थ भी हुए। Jharkhand में रविवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या उन्नीस हज़ार चार सौ उनहत्तर है। भारत में दो लाख अंठानवे हज़ार एक सौ तिरपन नए केस मिले, जबकि दो लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ पचासी मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बाईस लाख बयालीस हज़ार दस है। नई शिक्षा नीति के तहत चार स्तर पर तैयार होगा कोर्स। नई शिक्षा नीति के तहत पाठ्यक्रम तैयार करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके लिए एनसीईआरटी द्वारा सभी राज्यों को पत्र लिखा गया है। बता दें, पाठ्यक्रम तैयार करने के पूर्व राज्य स्तर पर राज्य पाठ्यचर्या की रूपरेखा तैयार की जाएगी। एनसीईआरटी के पत्र के आलोक में Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की निदेशक ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान परिषद द्वारा नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत राज्य स्तरीय चार पाठ्यचर्या की जाएंगी। सभी राज्यों को पाठ्यचर्या में अपने परिवेश के संदर्भ में तैयारी करने को कहा गया है। Jharkhand में भी पाठ्यचर्या तैयार की जाएगी। Jharkhand में पहली बार हाई स्कूलों में नियुक्त होंगे कंप्यूटर शिक्षक। Jharkhand राज्य के एक सौ नवासी उत्क्रमिक उच्च विद्यालयों में दो हज़ार उनासी शिक्षकों और कर्मचारियों के पद सृजित होंगे। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने पद सृजन के प्रस्ताव पर सहमति दे दी है। विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के साथ साथ शिक्षक, लिपिक और आदेशपाल के भी पद सृजित होंगे। बता दें, राज्य गठन के बाद पहली बार स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षक के पद का भी सृजन हो रहा है। बता दें, हाई स्कूल में शिक्षकों के पद सृजन को लेकर कमेटी बनी थी। कमेटी ने वर्तमान परिप्रेक्ष्य में विद्यार्थियों की आवश्यकता को देखते हुए पद सृजन का प्रस्ताव तैयार किया था, जिसमें कंप्यूटर शिक्षक के पद सृजन की भी आवश्यकता बताई गई थी। बता दें, राज्य में मैट्रिक स्तर पर कंप्यूटर की परीक्षा तो ली जाती थी, लेकिन अब तक स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षक के पद सृजित नहीं थे। ऑनलाइन क्लास करने के दौरान खाते से उड़े लाखों रुपए। Ranchi सहित Jharkhand के अलग अलग जिलों में साइबर अपराध के ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है। बता दें, पुलिस की कार्रवाई के बावजूद साइबर अपराध रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। वहीं अब साइबर अपराधियों ने लोगों से ठगी का एक ऐसा तरीका निकाला है जिसे आप सुनकर होश उड़ जाएंगे। बता दें, साइबर ठग स्कूली बच्चों के माध्यम से ठगी करने लगे हैं, जिसमें बच्चों की ऑनलाइन क्लास उनका सबसे बड़ा हथियार साबित हो रहा है। बता दें, मामला Ranchi के लालपुर का है। पीड़िता राम विनय राम ने बताया कि उनका बच्चा मोबाइल से ऑनलाइन क्लास कर रहा था। इसी दौरान उसके मोबाइल पर गेम खेलने का ऐड आया।
जैसे ही बच्चे ने उस लिंक पर क्लिक किया, पीड़िता के खाते से एक लाख सत्ताईस हजार रुपये निकल गए। Jharkhand में सैंतीस लाख बच्चे में सिर्फ सात लाख की हो रही डिजिटल पढ़ाई। कोरोना संक्रमण की वजह से राज्य में स्कूल बंद है और बच्चों की ऑनलाइन क्लास शुरू हुई है और उन्हें डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराए जा रहे हैं। इसके बावजूद इससे सभी बच्चों तक डिजिटल कंटेंट नहीं पहुंच पा रहा है। बता दें, प्रदेश की पहली से आठवीं के उन्नीस फीसदी बच्चे ही अब तक इससे लाभान्वित हो रहे हैं। राज्य में पहली से आठवीं क्लास में कुल सैंतीस लाख उनासी हज़ार अठहत्तर छात्र छात्राएं नामांकित हैं, लेकिन डीजी सात के माध्यम से डिजिटल कंटेंट सात लाख एक हज़ार तीन सौ तैंतीस छात्र छात्राओं को ही मिल पा रहा है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी गति बढ़ाने का निर्देश दिया है। बता दें, डीजी सात के माध्यम से बच्चों को डिजिटल कंटेंट पहुंचाने में सिमडेगा जिला अव्वल है, वहीं Ranchi दूसरे और पूर्वी सिंहभूम तीसरे स्थान पर है। गिरिडीह में नक्सलियों ने उड़ाया पुल। गिरिडीह में नक्सलियों ने बड़ी वारदात को अंजाम दिया है। बता दें, गिरिडीह जिले के नचनिया पहाड़ी से नुरंगों के बीच बराकर नदी पर बने पुल को नक्सलियों ने उड़ा दिया है। नक्सलियों ने शनिवार रात विस्फोटक लगाकर इस पुल को उड़ाया। बता दें, घटना गिरिडीह मुफस्सिल थाना क्षेत्र के सिमरिया पंचायत की है। आधी रात के बाद नक्सलियों ने इस घटना को अंजाम दिया है। असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव से नवाजे जाएंगे रतन टाटा। टाटा समूह के चेयरमैन रतन टाटा को 24 जनवरी 2022 को असम सरकार असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव सम्मान प्रदान करेगी। बता दें, गुवाहाटी में आयोजित समारोह में प्रदेश के राज्यपाल जगदीश मुखी के अलावा असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा भी मौजूद रहेंगे। बता दें, असम सरकार की ओर से रविवार को यह जानकारी दी गई है। गुमला बाईपास सड़क पर बोले वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि गुमला शहर की लाइफलाइन बाईपास सड़क नहीं बनना चिंता की बात है। बाईपास सड़क गुमला शहर के लिए सबसे बड़ा मुद्दा है। इसके बाद भी सड़क नहीं बन रही है, इसके लिए वे खुद गंभीर है। इस संबंध में वे केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को पत्र लिखकर बाईपास सड़क की स्थिति से अवगत कराएंगे। उन्होंने कहा कि Panchayat chunav की तैयारी पूरी कर ली गई है। शनिवार को वे गुमला सर्किट हाउस में पत्रकारों से बात कर रहे थे। देवघर एम्स में शुरू हुआ वैक्सीनेशन सेंटर। देवघर एम्स में कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर की शुरुआत हुआ है। इसका उद्घाटन Deoghar AIIMS director doctor Saurabh और civil surgeon doctor C K Shahi ने संयुक्त रूप से किया। बता दें, एम्स कैंपस में वैक्सीनेशन की शुरुआत होने से लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी। इस मौके पर Deoghar AIIMS director doctor Saurabh ने कहा कि अभी शुरुआत तौर पर स्वास्थ्य कर्मियों के लिए कोविड वैक्सीनेशन की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इसके बाद यह सुविधा लोगों के लिए उपलब्ध रहेगी।
रिम्स में सोमवार से मरीजों को पचासी प्रतिशत कम कीमत पर मिलेगी सस्ती दवाई। लंबे इंतजार के बाद रांची रिम्स में 24 जनवरी 2022 से जन औषधि केंद्र खुल जाएगा। बता दें, जन औषधि केंद्र खुलने की सारी तैयारियां कर ली गई है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता इस नए जन औषधि केंद्र का उद्घाटन करेंगे। बता दें, उद्घाटन के बाद यहां मरीजों को पचासी प्रतिशत तक कम कीमत पर दवाई उपलब्ध हो सकेगी। इससे गरीब मरीजों को काफ़ी राहत मिलेगी। नई एजेंसी को रिम्स की ओर से यह केंद्र सुपुर्द कर दिया गया है। नई एजेंसी ने भी सभी कागजी कार्रवाई पूरी कर ली है। इसके बाद ही यह केंद्र उसके हवाले किया गया है। स्कूली बच्चे के बैंक अकाउंट खुलवाने में पिछड़ी साबित हुआ चतरा। सरकारी स्कूलों के बच्चों के बैंक खाता की उपलब्धता में चतरा जिला पिछड़ी साबित हो रहा है। बता दें, जिला स्तरीय रैंकिंग में चौबीसवां स्थान है। कल्याण विभाग द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार पहली से लेकर आठवीं कक्षा तक एक लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ अंठावन बच्चे नामांकित हैं, जिसमें मात्र सत्ताईस हज़ार छः सौ संतानवे बच्चे ही कल्याण विभाग में छात्रवृत्ति के लिए इंडोलमेंट हैं। वैसे कुल नामांकित बच्चों की संख्या एक लाख उनासी हज़ार तैंतालीस है, जिसमें चौवालीस हज़ार दो सौ तिरपन बच्चे का बैंक अकाउंट है। इसमें सामान्य श्रेणी के भी बच्चे शामिल हैं। Jharkhand में कोरोना रिकवरी रेट देश से बेहतर। Jharkhand में कोरोना रिकवरी रेट देश से बेहतर हो गया है। बता दें, रविवार को Jharkhand में कोरोना रिकवरी रेट चौरानवे पॉइंट एक एक फीसदी रही, जबकि देश में यह तिरानवे पॉइंट पाँच आठ फीसदी रही है। बता दें, पिछले नौ दिनों से राज्य में कोरोना संक्रमित से अधिक स्वस्थ होने वालों की संख्या बढ़ गई है। Jharkhand में रविवार को चौंतीस सौ तेईस लोगों को कोरोना को मात दे दी है। गणतंत्र दिवस को लेकर गुमला पुलिस अलर्ट। गणतंत्र दिवस को लेकर गुमला सदर थाना की पुलिस अलर्ट है। बता दें, पुलिस हर गतिविधियों पर नजर रखे हुए हैं। शहर से गुजरने वाले हर आन जान एवं संदिग्ध पर पुलिस नजर गड़ाए हुए हैं। वहीं गुमला शहर के होटलों में ठहरने वाले लोगों के संबंध में भी पुलिस पूरी जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। बता दें, गुमला शहर में किसी प्रकार का अपराध और अवैध कारोबार न हो, इसके लिए गुमला सदर थाना के प्रभारी मनोज कुमार ने पुलिस बल के साथ गुमला शहर के विभिन्न होटलों की जांच की। Jharkhand में खराब मौसम और लो विजिबिलिटी के कारण रांची एयरपोर्ट पर छह फ्लाइटें रद्द। Jharkhand का मौसम इस समय बेहद खराब है। लगातार बारिश होने के कारण ठंड काफ़ी बढ़ गई है। बता दें, चारों ओर कुहासा छाया हुआ है। सुबह और शाम स्थिति बेहद खराब है। इसका असर अब विमान परिचालन पर भी पड़ने लगा है। बता दें, लो विजिबिलिटी और खराब मौसम के कारण रांची एयरपोर्ट पर रविवार की देर शाम आने वाली फ्लाइट को रद्द कर दिया गया। इस कारण यात्रियों को काफ़ी परेशानी हुई। कुछ एयरलाइंस कंपनियों की ओर से अपने यात्रियों को एसएमएस से सूचना भी दी गई। बता दें, जो यात्री एयरपोर्ट पहुंचे थे उन्हें फ्लाइट रद्द होने की सूचना दी गई।
पूर्व मंत्री एनोस एक्का समेत 20 लोगों को हथियार जमा करने का आदेश। राजधानी में आर्म्स एक्ट का उल्लंघन करने वाले के खिलाफ Ranchi जिला प्रशासन कार्रवाई की तैयारी कर रहा है। बता दें, पूर्व मंत्री एनोस एक्का सहित 20 ऐसे लोग हैं जिनके पास तीन हथियार हैं। बता दें, उन्हें अपने एक हथियार को जमा करना था, लेकिन ये लोग हथियार जमा नहीं कर रहे हैं, जबकि आर्म्स एक्ट 2019 दिनांक 13/12/2019 की कंडिका तीन के अनुसार पूर्व में कोई भी व्यक्ति दो से अधिक हथियार रख सकते थे, मगर एक्ट में संशोधन के बाद सिर्फ दो ही हथियार वे रख सकते हैं। स्कूल जल्द नहीं खुले तो आंदोलन होगा पासवा। पासवा ने कोरोना प्रोटोकॉल के तहत बंद स्कूल को खोले जाने की मांग की है। बता दें, प्रदेश अध्यक्ष आलोक दुबे ने कहा कि स्कूल जल्द नहीं खोले गए तो राज्य के अभिभावक, शिक्षक, बच्चे सड़क पर उतरकर आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे। उन्होंने कहा कि पिछले दो साल से Jharkhand में स्कूल बंद रहने के कारण बच्चों की पढ़ाई बाधित है। वहीं पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ और सबसे ज़्यादा प्रभावित महाराष्ट्र में भी स्कूल को खोलने का निर्णय ले लिया गया है। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं कि राज्य सरकार को क्या स्कूल खोलना चाहिए या नहीं। अभिभावक संघ का कहना कितना सही है, क्या आप अभिभावक संघ के साथ हैं या नहीं, स्कूल पर क्या निर्णय होना चाहिए, हमें आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.